असम विधान सबा में बजट सत्र के दोरान मुख्य मंत्री हिमंत विश्वा सर्मा का गुस्सा देखने को मिला विधान सबा में मुस्लिम मेरिज एंड डाइवोर्स एक्ट 1935 के खत्म किये जाने पर सवाल उठा रही कॉंग्रेस के नेताओं को उन्होंने जम कर खड़ी खोटी सुनाई इस दोरान हिमंत विश्वा सर्मा गुस्से से लाल नजर आ रहे थे असम सरकार ने मुस्लिम विवाह और तलाक अधिनियम को निरस्ट करने की मनजूरी हाल ही में दी थी जिसके बाद इस पर राजनीती भी शुरू हो गई मामले को लेकर मुख्यमंत्री हिमंत विश्वा सर्मा ने एक बार फिर कॉंग्रेस पर हमला करते हुए कहा कि कॉंग्रेस के लोग इस बात को गाठ बांध ले कि जब तक वो जिन्दा है तब तक छोटी बेटियों की जिन्दगी बरबाद नहीं होने देंगे शोशल मीडिया प्लैटफॉर्म एक्स पर उन्होंने विधान सवा सत्र का एक वीडियो शेयर करते हुए कहा कॉंग्रेस के लोग सुन ले जब तक मैं हिमंत बिश्वा सर्मा जिन्दा हूँ तब तक असम में छोटी बच्चियों का विवाह नहीं होने दूँगा आप लोगों ने मुसलिम समधाय की बेटियों को बरबाद करने की जो दुकान खोली है उन्हें पूरी तरह से बंद किये बिना हम चैन से नहीं बैठेंगे दरसल हिमंत बिश्वा सर्मा ने 2026 तक राज में पूर रोप से बाल विवाह को खत्म करने का संकल्प लिया है उन्होंने सदन में विपक्ष पर हमला करते हुए कहा मैं आप लोगों को राजनीतिक रूप से चुनवती देता हूँ कि मैं इस दुकान को 2026 तक बंद कर दूँगा उन्होंने पहले भी कई बार कहा है कि असम में बाल विवाह को पूरी तरह से खत्म कर दिया जाएगा उन्होंने कहा था असम में बाल विवाह खत्म करने के लिए राजव्यापी मिशन शुरू किया जाएगा जिसमें लगबग 200 करोड रूपियों का खर्च आएगा कुछ लोग कहते हैं कि हम मुसलिम विरोधी हैं लेकिन तीन तलाक बाल विवाह और बहु विवाह को खत्म करने के लिए हमने कॉंग्रेस से ज्यादा काम किया है